श्री कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल एस्ट्रोलॉजी में। दोस्तों, हमारी भारतीय संस्कृति में सोलह संस्कारों का विशेष महत्व है और उन्हीं संस्कारों के बल पर हमारी जो पूरे विश्व में साख और शख्सियत बन पाई है। दोस्तों, आज मैं सोलह संस्कारों में से पहला संस्कार जो है यानी गर्भाधान संस्कार, उस संस्कार का मुहूर्त तिथि वार लेकर आपके सामने आया हूँ कि किस मुहूर्त में कैसा आपको संतति प्राप्ति होगी और पुत्र प्राप्ति के लिए कौन सा समय सही है और लड़की प्राप्ति के लिए यानी कन्या प्राप्ति के लिए कौन सा शुभ वार घड़ी सही है। गृहस्थ आश्रम अर्थात विवाह के उपरांत संतानोत्पत्ति करना प्रत्येक दंपति का कर्तव्य बन जाता है। जहां मां बनकर एक स्त्री पूर्णता होती है, वहीं पुरुष के लिए संतान पितृ ऋण से मुक्ति प्रदान करने वाली होती है। षोडश संस्कार के क्रम में गर्भाधान को प्रथम संस्कार माना गया है। आज आधुनिकीकरण की अंधी दौड़ व पश्चात संस्कृति के प्रवाह में हमने गर्भाधान संस्कार की बुरी तरीके से उपेक्षा की है, उसे भूल चुके हैं। वर्तमान समय में गर्भाधान को एक संस्कार की तरह करना लुप्त हो गया है, जिसके गंभीर दुष्परिणाम सामने आ रहे हैं। बिना उचित रीति व श्रेष्ठ मुहूर्त श्रेष्ठ मुहूर्त के गर्भाधान करना निष्कृष्ट व रोगी संतान का जन्म का कारण बनता है। एक स्वस्थ, आज्ञाकारी, चरित्रवान संतान ईश्वर के वरदान से सदृश यानी सभी को प्राप्त होता है। इस प्रकार की संतान तभी उत्पन्न हो सकती है जब गर्भाधान में उचित रीति रिवाजों, शास्त्रों, वेदों तथा ज्योतिष के अनुसार बताए गए नियमों का पालन करें। तो आज हम आपको गर्भाधान संस्कार के शुभ मुहूर्त के बारे में बताएंगे। संतान उत्पत्ति के शुभ मुहूर्त के बारे में आप मानव जीवन का आरंभ इसी संस्कार से होता है, इसलिए अच्छी सुयोग्य और संस्कारवान सन्तति प्राप्ति के लिए बनाए गए शास्त्रीय नियम का सफल होते हैं। स्त्री के रजोदर्शन होने के सोलहवें दिन पर्यंत गर्भधारण के योग्य होती है, इसीलिए प्रथम चार दिनों को छोड़ करके सम दिनों में गर्भधारण करने से पुत्र की प्राप्ति के योग अधिक बनते हैं तथा विषम दिनों में कन्या के योग बनते हैं। आप जानते हैं कि शुभ मुहूर्त क्या है गर्भधारण का, कन्या का शुभ मुहूर्त क्या है। शुभ तिथि के अनुसार दोनों पक्षों यानी कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि, तृतीया, पंचमी, सप्तमी, दसवीं, एकादशी, द्वादशी, त्रयोदशी, ये तिथियां बहुत शुभ है गर्भधारण करने के लिए। अगर बार की बात करें तो रविवार, सोमवार, बुधवार, ये बृहस्पतिवार और शुक्रवार, ये पांच वार गर्भधारण करने के लिए सही है। यानी मंगल और शनि को इसमें छोड़ दिया गया। ये क्रूर वार भी माने जाते हैं।
अब बात करें कि शुभ नक्षत्र कौन सा है, क्योंकि 28 नक्षत्र 27 नक्षत्र होते हैं और नक्षत्रों के अनुसार ही हमारा जन्म कुंडली में प्रभाव पड़ता है, हमारे जीवन पर प्रभाव पड़ता है। तो नक्षत्र कौन सा होना चाहिए? ज्येष्ठा, मूल, मघा, रेवती को छोड़ करके बाकी सभी नक्षत्र में आप गर्भधारण कर सकते हैं। तो ये गर्भधारण से संबंधित महत्वपूर्ण और ज्योतिष तथ्य आपके सामने थे, जिसको अपना करके आप अच्छी संतति, सुयोग्य संतति और आस आज्ञाकारी संतति प्राप्त कर सकते हैं। पुत्र वाले पुत्र को प्राप्त कर सकते हैं और कन्या वाले कन्या को प्राप्त कर सकते हैं। तो आगे भी समय समय पर ऐसे ही वीडियो हम आपके सामने प्रस्तुत करते रहेंगे। आज के लिए इतना। जय श्री कृष्ण दोस्तों, राधे।